1000 कुल्चा चालेंज रसोई बाई ग्राण मदर नागपुर गाउं में नरेन चोधरी नाम का एक अमीर आदमी रहता था वो अपने बेटे रवी किशन की शादी धूम धाम से करवा रहा था उसके साथ साथ अपने रिष्टेदारों के सामने खुद की महानता बताते हुए नरेन चोधरी शादी दिखने रिष्टेदारों को, मेरे दोस्तों को और सब शुब चिंतकों को मेरा नमस्कार दूर दूर से बहुत मैनत करके इन्हें आशिरवात देने आई लोगों को मैं आबेर हूँ और इस शुब औसर पर मैं एक प्रतियोगिता लगा रहा हूँ उस प्रतियोगिता में हमारे गाउंवालों के साथ साथ दूसरे गाउं के लोग भी भाग ले सकते हैं वो प्रतियोगता ये है कि आप में से कोई भी हजार कुल्चे अद्बुत तरीके से जल्दी बनाएगा उन्हें मैं एक लाक रुपे का इनाम दूँगा वहाँ आए रिष्टेदारों में से थोड़े लोग आ गया है वही गौ में रहने वाली हेमा नाम की एक बुड़ी औरत भी प्रतियोगता में भाग लेने के लिए आगे आई उसे देखते ही नरेन चोदरी क्या बुडिया तुम भी प्रतियोगता में भाग लोगी क्या ये कुल्चे खाने की प्रतियोगता नहीं है ये कुल्चे बनाने की प्रतियोगता है हजार कुल्चे बनाने होंगे तुम बना सकती हो क्या? क्या तुम में उतनी ताकत है? बेटा, मैं भी कुल्चे बनाने के लिए आई हूँ काने के लिए नहीं अगर मैं काना चाहूं तो भी नहीं का सकती क्योंकि मेरे दाथ नहीं है न जुबान से ही छबाना पड़ेगा जोर से हसते हुए नरन चोदरी ठीक है ठीक है क्या हुआ इस प्रतियोगता में भाग लेने वाले और कोई नहीं है क्या वो कुल्चे बनाने में बहुत माहिर है और हर एक प्रतियोगता में वही जीती है कहकर गाव वाले बोलते है कुछ न कुछ करके उसे इस प्रतियोगता में से बाहर निकालना होगा सिर्फ तभी हम तीनों में किसी एक को जीतने का मौका मिलेगा एक काम करते हैं वो बुड़ी चलते समय रास्ते पे तेल दाते हैं वो उस पर पैर लगाते ही फिसल कर गिर जाएगी और उसकी कमर टूट जाएगी उस टूटी हुई कमर से वो कुल्चे कैसे बना पाएगी उसे कुछ नहीं होगा और हार जाएगी के बाद हम तीन ही और हम में से कोई भी जीते उन पैसों का बराबर बात लेंगे क्या कहते हो बोलते ही बाकी के दोनों सर हिला कर हाँ बोले उन्होंने मौका देखकर हेमा चलते वक्त उस रास्ते पर तेल डाल दिया वहाँ से गुजरते हो बोली हेमा उस तेल पर पैर लगा नहीं वाली थी कि तभी किसी के पुकरने की आवा सुनाई दी वो कौन है सोचकर देखी तो संतोष नाम का लड़का दादी इस उम्र में आप तकलीफ क्यों उटा रहे हैं आपको ऐसे प्रतियोगताओं में भाग लेने की जरुरत क्या है क्यों रे पोते क्या बुड़े केल नहीं सकते क्या या तो हम जीत नहीं सकते तुम क्यों नहीं जीतोगी वैसे तुम्हारे हातों से बनाए हुए खुल्चे काने के लिए भी नसीब रहना चाहिए ठीक है ठीक है जाओ जिल्दी बनाओ तुम्हारे competition को मैं यहाँ बैट कर ही देखूंगा के कर संतोष बोला इतने में प्रतियोगता में भाग लेने वाले उतीन औरत संतोष की पास आए बाई संतोष क्या हुआ उस बुड़ी से कुछ कुसुर फुसुर कर रहे हो कैसे जीतना है ये नुसके बता रहे हो क्या ऐसा कुछ नहीं मामी इस सुमर में तुम ऐसी चुनोतिया में क्यूं भाग ले रहे हो कहकर पूछ रहाता बस उतना ही मगर वो सुनेगी तब न उतने में चोधरी सब तयार रहे है मैं कॉंट अन शुरू करके रेडी गो कहते ही आपको कुल्चे बनाना शुरू करना होगा और कौन सबसे पहले हजार कुल्चे बनाएगा वही जीतेगा उन्हें ये एक लाक रुपे का हिनाम मिलेगा कहकर कॉंट अन शुरू किया 5,4,3,2,1, रेडी गो बाकी के तीन जल्दी जल्दी आठे को सानने लगे कुल्चे तयार करने के लिए बिना रुके सब सामानों को एकटा कर रहे थे बिना रुके बिना तके वो कुल्चे बनाने के हर काम को फटा फट कर रहे थे मगर दूसरी तरफ बुड़ी हेमा धीरे दीरे से बिना कोई हट बड़ी के आराम से अपना काम कर रही थी वो देखकर सावित्री तब ये क्या हम तीनों इतने परेशान हो रहे है मगर वो बुड़ी तो दीरे दीरे काम कर रही है फिर भी इसके बारे में गाउंवाले इतनी तारिफ क्यों करते हैं उसे जाने दो पहल कर आराम करने लगे मगर हेमा ने जल्दी जल्दी सबसे पहले हजाल कुल्चे तयार करके बगल में रख दिये वो देखकर सावित्री ये क्या 500 कुल्चे बनाते बनाते हमारे हाथ गिर गे हम तक गे मगर वो बुड़ी को इतनी शक्ती कहां से आई के कर दंग रहे गे उतने में नरेंचोदरी वाव ये बहुत ही आशेरी की बात है तीन जवान नारी एक बुड़ी औरत से मुकाबला करे बिना ही तृतियोगता से बाहर निकल गए मगर अपनी बुड़ी हेमा फटा फट से हजार कुल्चे बना कर ये तृतियोगता में जीती है इसलिए ये एक लाक अगर जल्दी दे दे तो मैं गर जाओंगी क्या हुआ बुड़िया तुम्हें इतनी जल्दी क्या है तोड़ी देर रुक नहीं सकती क्या वैसे ये एक लाक लेकर क्या खरी दोगे सोना लोगी क्या बोलते ही वहां रहने वाले सब के आखें भराए अरे रे हमें माफ कीजे दादी ज्यादातर बाहर नहीं आने वाली बोड़ी हेमा आज के दिन इस प्रितिय हुता में बाग ले रही है तो तब ही मुझे समझ जाना चाहिए था पड़ोस में रहकर भी पड़ोसों की बादाहों को नहीं देख पा रहे हैं ऐसे परिसिती में जी रहे हैं हम इसके लिए मैं बहुत शिर्मी ना हूँ मुझे माफ कीजे दादी के कर सौरी बोलकर पहले खाना लेकर हेमा के पती के पास जाकर वो खुद हुने खिलाया और तब से उस गांग का हर एक विक्ती उनका देख बाल देखने लगा जाएंट चिकन लॉलिपप दौलताबद नाम के गाउ में दामोंधर नाम का चिकन लॉलिपप बेशने वाला व्यापारी रहता था उसका व्यापार ठीक ठाकी चलता था उसकी पत्नी दमयंती उससे ओ जी और कितने दिन हम यू चिकन लॉलिपप के बरो से ही जिएंगे हमारा व्यापार नुकसान में चल रहा है और कोई दूसरा व्यापार करे क्या जी मुझे सिर्फ पकाना ही आता है अब एक नया काम सीखना मेरे से नहीं होगा ऐसा है तो लॉलिपप को और थोड़ा अनो के तरीके से बनाएंगे जी मुझे समझ में आए ऐसा कहो न ओ जी हम एक जैंट चिकन लॉलिपप को तयार करेंगे तब सारे गाओ के लोग उसे देखने बागते हुए आएंगे और अपने सेल्स भी बढ़ेंगे न जी आइडिया तो अच्छा है मगर एक बड़ा सा जैंट चिकन लॉलिपप बनाना मामूली बात नहीं है हमें उतनी बड़ी जैंट मुर्गी कैसे मिलेगी कोई चमतकार होकर बहुत बड़ा सा जैंट मुर्गी मिले तो ही हम जैंट चिकन लॉलिपप बना सकते हैं ऐसा बड़ा जाइंट मुर्गी को बनाना वाला कोई साइंटिस्ट मिल जाए तो ही हम एक जाइंट चिकन लॉलिपप बनवा सकते हैं। ऐसे कहते ही इनके बाते सुनकर उनकी बेटी माधुरी वहाँ आकर पिता जी मेरी पड़ाई जेनटिक्स के बारे में ही है ना। तोड़े फारमलास का उपयो करके जेनट मुर्गी बनाने में आपकी मदद करूँगी। नए सॉलूशन को त्यार करके वो इंजेक्शन को ले जाकर घर के बार मौजुद छोटे मुर्गियों को दी। बस वो मुर्गी एक बड़े से जेन्ट मुर्गी में बदल गया। वो देखते ही ताम अधर आश्यरी हो गया। बापरे बहुत बड़ा जेन्ट मुर्गी सक्सेस सक्सेस मेरी बेटी जीने से जीने से कहकर पुकारने लगा। पिताजी पिताजी पुकारिये मत लोगों को अपना सीक्रेट पता चल जाएगा। आप चुप चाप वो मुर्गी को काटकर ड्रेसिंग करके उसे बहुत बड़ा जेन्ट चिकेन लॉलिपॉप को तयार करिये। ठीके ठीके माली छोटे मोटे मुर्गी के चिकेन लॉलिपॉप मैं अकेला ही तयार कर लूँगा। मगर इतना बड़ा चिकेन लॉलिपॉप तयार करने के लिए मेरे हाथ काप रहे हैं। मैं कर भी सकता हूँ या नहीं डर लग रहा है मुझे। ओ जी आपको चिकेन लॉलिपॉप बनाने में कई सालों का अनुबव है ना। आप लॉलिपॉप अच्छा बना लेते हो। आप बनाइए चाहे तो मैं और माली नी आपकी मदद करेंगे। बसे बसे अगर आप दोनों मुझे सपोर्ट करेंगे तो मैं कोई भी काम यूही कर दूँगा। पहले उतने बड़े चिकेन लॉलिपॉप को बनाने में बहुत ज़्यादा मसाले की जरुरत है। आप पहले वो मसाले को बनाने के सामान को खरीदिए। दमय अंती माली नी मुना नाम के सेट के पास गए। पहले पिता जी का बिजनेस नुकसान में ही चल रहा है ना? अब ये दिखावे की जरुरत क्या है? फिर भी दो टन मसाले के लिए कितना खर्चा होगा पता है ने पैसे कैसे आएंगे तुमारे पिता जी के पास? सेट जी मेरे शादी के लिए पिता जी ने जो पैसे जमा किये है उन पैसे से करी देंगे आप उतने बारी मसालों को मंगवा सकते है या नहीं? नहीं तो बोलिए हम दूसरे दुकान जाते हैं? हम आपको जो करनाए करिये मुझे क्या? मुझे मेरा व्यापार चलना चाहिए पैसे देकर सामन ले जाइए मालिनी थोड़ा अद्वांस देकर घर आ गई मुनना से लौरी भर कर मसाले बेजा उन मसालों को सीडियों की मदद से ओ चिकन लाली पाप को अच्छे थरीके से ल ऐसा सुना है? चलिये चलिये देखते हैं ऐसे गाओं के लोग बात करने लगे और उस जाइंट चिकन लाली पाप को देखने आए उनके आखों के सामने सबसे बड़ा चिकन लाली पाप तैयार होकर रेडी था उसे दिखाते हुए प्यारे गाओ वासियों इतने सालों से मेरे होटल में चिकन लॉली पप खरीद रहे आपको मेरे शॉप के 50 साल होने के आउसर पर मैंने आपके लिए दुनिया में सबसे बड़ा चिकन लॉली पप तयार किया है ये तुम सब को फ्री है आईए सब प्लेट्स लेकर आईए केकर सीडी चड़ कर वो जाइंट लॉलीपप को काट कर एक एको प्लेट में परोसने लगा वो खाते हुए गाउं के लोग मैं ये चिकन लॉलीपप को देखकर ये कोई खिलोना है सोचाता ये सब सुन रहा मुन्णा वह सब चड़ो पहले ये चिकन थंड़ा होने से पहले खाओ ये चिकन बहुत टेष्टी है ना ये चिकन इतना टेष्टी होने का कारण मेरे मंगवाये हुए मसाले हैं केकर खुद की वावाई करने लगा चुप जाओ मुनासेट, तुम बगबग करना छोड़ दो, तुम्हारे पास बिना मसाला खरीत के भी दामोदर छोटे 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 लालीपप को भी बहुत स्वाधिश्ट बनाता था, ये तुम्हारे मसाली की खुबी नहीं है, वो उसके हातों का चमतकार है, वो एक अच् उनके कृपा से, ये देखो, मुझे दो जाइंट मुर्गे मिले हैं, अब इनके दिये हुए अंडों से बड़े बड़े जाइंट मुर्गे आएंगी, उनसे मैं आपके लिए जाइंट लॉलिपप तयार करूँगा, कहकर जूट बोला, तामोदर को बगल में बुला कर माल केते ही मालिनी दम्यंती हसने लगे, तब से वो जाइंट मुर्गियों से जाइंट चिकन लॉलिपप को तयार करके उन्हें बेचकर खुशी से व्यापार करते हुए जीने लगे